नमस्कार, स्वागत है आपका Sgr Education में। आज पढ़ेंगे SOR model. Psychological research में SOR model क्या होता है। बेसिकली ये जो मैं आपको पूरा, अ, इसमें दो या तीन वीडियोस आएंगे, इसके बाद भी एक वीडियो आएगा। अ, इसमें मैं आपको types of variables को एक अलग सेंस में करवाना चाहता हूँ और टाइप ऑफ कंस्ट्रक्ट, इन दो जो है पर्टिकुलर टॉपिक्स को मैं लूँगा। ये मॉडल जो है वो किस तरीके से हम यूज़ करते हैं, इसके बाद इसमें इंडिपेंडेंट वेरिएबल अगले वीडियो में जो है, अ, टाइप ई और टाइप एस के इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो है वो कौन से होते हैं, मैंने हालांकि लाइव क्लास में तो बता दिया था आपको, बट वीडियो में भी बना के बता दूंगा। Unacademy पे आप Plus Courses ज्वाइन कर सकते हैं, तीन तारीख से शुरुआत हो चुकी है पेपर वन और कॉमर्स के नए बैचेस की, और ये तीन महीने के अंदर कंप्लीट कोर्सेज हम पूरे कर लेंगे। S C R Y T मेरा कोड है, इसके थ्रू आप तीन, छः, बारह या चौबीस महीने का ले सकते हैं, जिसमें कि रोज़ क्लास हो रही है और क्लासेस अब तीन महीने के लिए शुरू हो गई है। सबसे पहली बात कि देखिए एस ओ आर का मतलब है स्टिमुलस, रिस्पॉन्स और ऑर्गेनिज्म। तो ये बेसिकली हम वेरिएबल्स के टाइप को ही कह रहे हैं कि कुछ Stimulus Variables होते हैं, कुछ ऑर्गेनिज्म और कुछ रिस्पॉन्स वेरिएबल्स होते हैं। अब साइकोलॉजिस्ट आज के समय में क्या करते हैं कि वो कई तरह के बिहेवियर को स्टडी करते हैं। बिहेवियर मतलब एक्शन होता है, आपको मैंने कई बार बताया है। और ये बात भी बताई है कि बिहेवियरिज्म जो है वो एक क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट है, क्वालिटेटिव एस्पेक्ट नहीं है, क्योंकि एक्शंस को क्लियरली ऑब्जर्व किया जा सकता है। तो आजकल साइकोलॉजिस्ट जो है वो स्टडी जब बिहेवियर को करते हैं या फिर कॉजेज ऑफ बिहेवियर को करते हैं वेरिएबल के तौर पे। वेरिएबल मतलब जो वेरी करता है, जिसे मेजर किया जा सकता है। तो बहुत सारे साइकोलॉजिस्ट आजकल एक थ्योरेटिकल नज़रिया अपनाते हैं या मॉडल जो है करने का नज़रिया अपनाते हैं SOR model को सभी तरह के बिहेवियर्स को एक्सप्लेन करने के लिए। तो ये जो सिंबल है एस ओ आर, ये कई डिफरेंट कैटेगरीज ऑफ वेरिएबल को रिप्रेजेंट करते हैं। तो जो स्टिमुलस वाली कैटेगरी है वेरिएबल की, तो हम उसको जो है इंडिपेंडेंट वेरिएबल भी बोल देते हैं, याद रखना। Stimulus variable is also called independent variable. तो ये कुछ ऐसी फॉर्म ऑफ एनर्जी हो गई इन्वायरमेंट में जिसका असर पड़ता है आपके बिहेवियर पे। जैसे मान लो लाइट है इन्वायरमेंट में, नॉइज़ है इन्वायरमेंट में, तो उसके ऑर्गेनिज्म तो उसके प्रति सेंसिटिव होगा ही ना। तो जैसे हम ऑर्गेनिज्म है तो हम पे असर तो पड़ेगा ही, लाइट का पड़े, धूप का पड़े, बारिश का पड़े, नॉइज़ का पड़े, तो वो स्टिमुलस है। तो स्टिमुलस एक ऐसी तरह की एनर्जी है इन्वायरमेंट में जिसका असर जो है वो ऑर्गेनिज्म पे पड़ेगा या ऑर्गेनिज्म उसको उसके ऊपर जो है उसको लेके सेंसिटिव होगा। तो हमारे ऊपर लाइट का भी असर पड़ सकता है, नॉइज़ का, साउंड का। और फिर ओ क्या होता है? ओ Organism variable है। Organism variable मतलब कि जो चेंजेबल हमारी फिजियोलॉजिकल या साइकोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक हो किसी ऑर्गेनिज्म की जिसको ऑब्जर्व किया जा रहा है। जैसे मान लो किसी का एंग्जाइटी लेवल, किसी का एंगर लेवल, किसी का इमोशन, किसी की खुशी, किसी किसी का दुख, उसकी किसी की एज या फिर हार्ट रेट। तो ये सब चीज़ें क्या है, ये ऑर्गेनिज्म के या तो फिजियोलॉजिकल बेसिस पे या साइकोलॉजिकल बेसिस पे कैरेक्टरिस्टिक हैं। तो ये ओ मॉडल में आ जाते हैं, ऑर्गेनिज्म में आ जाते हैं। और फिर फाइनली होता है SOR model के अंदर आर बोले तो रिस्पॉन्स, और रिस्पॉन्स वेरिएबल्स होते हैं जो बिहेवियर और एक्शन है हमारा। तो जब हम बोलते हैं कि टू सम बिहेवियर और एक्शन ऑफ the organism, जैसे आप कोई लीवर प्रेस कर रहे हो, किसी चीज़ के प्रति कोई रिएक्शन दे रहे हो स्टिमुलस के प्रति, मान लीजिए स्टिमुलस धूप है तो आपको पसीना आ रहा है तो आप पसीना पोछे, तो वो एक रिएक्शन है। तो ये रिस्पॉन्स है हमारा जो बेसिकली हम किसी स्टिमुलस के अगेंस्ट देते हैं। तीनों चीज़ें समझ में आई। अब मैं अगले वीडियो में आपको इसके साथ साथ इसका एक एग्जाम्पल भी बताता हूँ अभी, और फिर अगले वीडियो में मैं एक्सपेरिमेंटल वेरिएबल्स में जो हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल को एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में और डिपेंडेंट वेरिएबल को कैसे यूज़ करते हैं वो बताऊंगा। और मैंने जो लाइव क्लास में बताया था वो वीडियो भी, भी बना के बता दूंगा कि जो टाइप जो है इसमें आती है, टाइप ई और टाइप एस के जो वेरिएबल्स होते हैं इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स, उसको हम कैसे अलग-अलग करके देखते हैं। तो हम ये समझ सकते हैं कि SOR Model किसी भी सिचुएशन में एग्जाम्पल में फिट किया जा सकता है। जैसे मान लीजिए कि एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें कि एक चूहे को लगा दिया गया, एक मेटल ग्रिड पे जो है वो उसको रखा गया और ग्रिड को फिर इलेक्ट्रीफाई कर दिया गया और लेंथ ऑफ टाइम देखा गया कि भाई कितने समय में ये चूहा जो है वो इस ग्रिड से प्लेटफॉर्म पे चला जाएगा, और इसको मेजर किया गया क्योंकि शॉक लगेगा। <clears throat> तो SOR Model का इस्तेमाल करके जो इलेक्ट्रिक शॉक है उसको स्टिमुलस वेरिएबल बना दिया गया। जो इंटेंसिटी है कि किस तरह का शॉक दिया जाएगा, कम ज़्यादा, इसे हम वैल्यू ऑफ द वेरिएबल बोल देते हैं कि भाई intensity of shock would be the value of the variable. और पर्टिकुलर स्टेट ऑफ ऑर्गेनिज्म जो मेजर की जा रही है कि भाई ये जो स्किन रेजिस्टेंट है, रैट की जो स्किन है उसको कब फील होगा current, time of the shock जो है वो इंट्रोड्यूस किया जाएगा तो ऑर्गेनिज्मिक वेरिएबल पता लग जाएगा रैट की स्किन से। और रिस्पॉन्स वेरिएबल क्या होगा, उसका कूदना, उसका वहाँ से जो है वो दूसरे प्लेटफॉर्म पे पहुँचना, तो उसको कितने जो है शॉक पे वो ऐसा लगा कि वो कूद गया, तो ये देखा गया जो है आपके रिस्पॉन्स वेरिएबल के तौर पे। तो I hope SOR Model पूरे तरीके से क्लियर होगा। एक अपडेट दे दूं कि कल 5 तारीख को लास्ट स्कॉलरशिप का टेस्ट है Unacademy का, लिंक हमने टेलीग्राम में वापस भेज देना आपको। 7 बजे है कल टेस्ट, अच्छे से देना, 100% स्कॉलरशिप मिल जाएगी। 1 से 3 रैंक पे और 4 से 10 पे 50% स्कॉलरशिप जो है वो मिलेगी। और जो दो नए कोर्स शुरू हुए हैं सुबह 11 बजे और 6 बजे, Plus Courses हमारे, ज्वाइन कर लो, नहीं किया अभी तक तो कोड है SGRYT, जिससे कि आप लोगों को डिस्काउंट मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए, वहाँ पे आपको सभी वीडियो के PDF या इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स के PDF हैं वो सब मिल जाते हैं। रिसेंटली मैंने मीमांसा फिलोसफी का PDF भेजा था, उसको अच्छे से पढ़ना। शुक्रिया, धन्यवाद।